और अगर यह गलती करोगे मैं लिट के कह सकता हूँ जिंदिगी में कभी यूटूबर नहीं बन पाऊगे साला एक सब्सक्राइबर नहीं बढ़ा पाऊगे थमनेल देखकर कि यह तो जानी गए होगे कि आज का टॉपिक क्या होने वाला है आज की वीडियो में आपको मैं बताऊँगा कि अपने चैनल पर सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाया जा सकता है बहुत ही तेजी से आज से अगर मैं बात करता हूँ पांच मेने पहले की तो मेरे सब्सक्राइबर कितने थे चिर्फ 454 सब्सक्राइबर थे लेकिन एक महीने के अंदर ऐसा कुछ कहानी हुई जिसकी वज़े से आज के डेट पर मेरे चैनल पर 11,800 से भी उपर सब्सक्राइबर है आखिर मैंने ऐसा क्या कर दिया कि मेरे चैनल पर यहां आज से पांच मेने पहले चिप 454 सब्सक्राइबर थे और आज फिडेट पर 11,800 से भी उपर सब्सक्राइबर है और रोज अच्छी खासी संख्या में सब्सक्राइबर बढ़ते हैं तो आखिर मैंने ऐसा क्या कर दिया आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊँगा मैं यह नहीं बताऊँगा कि भाया यह करो वो करो फरजी कुछ नहीं बताऊँगा साइड पर देखिए यह 10 ऐसी ट्रेक्स हैं जिनको मैंने अपने चैनल पर लगाया जिस वज़े से मेरे चैनल पर सब्सक्राइबर तेजी से बढ़ा अगर आप भी अपने चैनल पर सब्सक्राइबर बढ़ाना चाहते हो परेसान हो चुके हो कि भाया ना जाने कितनी वीडियो तुमने देख ली ना जाने कितने बड़े बड़े यूटूबर की वीडियो देख ली लेकिन कुछ नहीं हुआ इन बेस ट्रिक को जो मैं लगाया हूँ अपने चैनल पर इनको आप भी लगाईए क्योंकि मैंने अपने चैनल को 2023 में ग्रो किया है और आप लोग वहां से सीखते हो जिनोंने पहले से अपने चैनल को ग्रो करके रखा है आज से तीन चार पान सल पहले से तो आप लोग उनसे सीखना पसंद करते हो यही रीजन है कि उनलों 2023 की चीज़ों को समझ नहीं पाते हमने अपना चैनल 2023 में ग्रो किया है जिस वज़े से हम आपको रियल में वो चीज़े बता सकते हैं जो हमने अपने चैनल पर लगाई और हमारा चैनल ग्रो हुआ तो आज की सुड़ों में यह 10 पॉइंट दिमाग से ध्यान से सुनना एक भी पॉइंट में समत कर देना यह जो लास्ट के तीर पॉइंट है ना यह आठ ना और दस और साथ में यह पाचवा पॉइंट यह चार पॉइंट अगर तुमने आज नहीं समझे तो मैं लिख के कह सकते हों कभी जिन्दगी में अपने सब्सक्राइबर नहीं बढ़ा पाऊगे क्योंकि यह सारे पॉइंट बहुत इंपॉइंट है लेकिन पाचवे नंबर का आठवा नौवा और दसवा यह पॉइंट सब से जादा इंपॉइंट है एक यूट्यूबर के लिए यह पॉइ आपको अपने तरीके के कीवड़ डाले है अपने टाइटल पे जो कि सर्च पर आए, बास समझ रहे हैं, आप जिसे माली डाल रहे हैं, योटूब चैनल कैसे बनाएं, तो आपको पहले सर्च करना है, देखना है, कि योटूब चैनल कैसे बनाएं, से रिलेटर कौल से ऐसे कीवर्ड हैं, जो सर्च पर टॉप पर आ रहे हैं, बास समझ रहे हैं, आप लोग यह गलती करते हो कि जब आप वीडियो डालते हो कोई भी सर्चेबल टैग अपने टाइटल पर नहीं डालते है बलकि हमको अपने टाइटल को थोड़ा सर्चेबल बनाना पड़ता है जो कि मैंने किया आप लोग मेरे चैनल के कोई भी वीडियो देख लो हर एक वीडियो का ट कि जिसको मैंने अपलाई कि दूसरे नबर का प्वाइट इपनेल अब यह क्या चीज ये दोस्तों आप लोग ना जब अपना विडियो बनाते हो पूरा का फोकस यू पर लगा देते हो वगिस्क जब मैं अपना बीडियो बनाता हूं ना तो मेरा 90% फोकस थम्नेल पर होता है वीडियो को बनाना ही है, weirdly सहए, बऐस्ट मीरो बनाना है, लेकिन जहां पर मैं वीडियो पर स्मय दे रहा हूं, वहीं पर मुझे थमनेल में भी समय देना पड़ता है. अगर मैं एक वीडियो को सूट करने में, मुझे दो गंटे लगते हैं, तो believe कर cœur like, ईए थूमनेल बनाने में कम से कम तीन से चार गंटे लगते हैं, क्यूंुकि मैं बहुत दिमाग लगाता हूँ, सोसता हूँ कि क्या यहां पर सही है क्या गलत है मतलब आपको ना अपना थम्नेल बिलकुल कैची बनाना पड़ेगा आप मेरे चैनल पर जाईए आप मेरे थम्नेल देखिए आपको मेरे थम्नेल कैची दिखेंगे नेगेटिव दिखेंगे बहुत कम लोग पसंद करेंगे क्योंकि अभी चोटे यूटुबर हो आपके पास सब्सक्राइबर नहीं है आपको अगर अपना चैनल ग्रो करना है तो नेगेटिव थमनेल आपको बहुत ज्यादा कारगर रहेगा नेगेटिव इंडासेंस कि अपने थमनेल परना कुछ ऐसा अट्रैक्टिव बनाओ कुछ ऐसा अट्रैक्टिव लिखो इससे पॉबलिक ओडियन्स अट्रैक्ट हो इससे आपको बहुत जादा अपने चैनल पर इंप्रोव्मेंट देखने को मिलेगा मैंने तो भाया ऐसा ही अपने चैनल ग्रो किया है तब ही बता रहा है जो मैंने किया है वही बता रहा हूं ठीक है अब बात करते हैं तीसरे नंबर के पॉइंट की इसरा नंबर बहुत इंपोर्टेट है ठ्यान से समझें तीसरा नंबर है कीवर्ड रिसर्च आप लोग ना वीडियो बनाते होना इस बढूव बयुक्त। तो बस आप आप लिडो को टोटल डिमाग वीडियो पे रहता है लोगों पना लोगों को पसंद आया लेकिन वहीं पर जबाप वीडियो को अपलोड करते होना तो किवर्ड का आपको रिसर्च कर três माई आप जब भी अपना वीडियो बना रहे हो ना, उसके एक दिन पहले उसके सारे keyword को research कर लो, क्या मुझे title में लिखना है, क्या मुझे description में लिखना है, क्या मुझे को tag में डालना है, सापसी एक बार बताऊं मैं जब भी अपना वीडियो बनाता हूं ना मैं भाई आप पहले से सारी चीज़ डूल लेता हूं यह नहीं कि जब वीडियो बन गया उसके बाद भागम भाग रहती है कि जल्दी से अपलोड हो जाए और जल्दी से अपलोड करने कि चक्कर में हम ल सबस्किए भ्यांसा आप लोगोग् मैं बहुत सारी चैनल को करता हूं जो manière करते है कोई सिस्टमेटिक तरीका नहीं कहीं पर कुछ भी धर देते हैं भाई सच बता रहा हूं इस वजे से अपना चैनल पर वीडियो में बना रकिए इनका तरीका क्या है वह ने बताया है आप लोग यहीं गलती करते हो छिखना नहीं चाहते इस वज़े से अपना जो डिसक्रेप्चन होता है ना बिल्कुल प्रोफेशनल नहीं लिखते हो जिस वजे से यूटूब ना आपके description को सही तरीके से समझ नहीं पाता कि आप आखिर बताना क्या चाहते हो आप keyword तो डालते हो सरचेबल keyword भी अपने description पर डालते हो लेकिन डालने का जो तरीका है ना वो आप नहीं यूज करते जिस वजे से ही आपको failure देखने को मिलता है मैंने ना हर चीज को systematic ही apply किया है जिस वजे से मेरे subscriber इतनी तेजी से बढ़ रहा है बात समझ रहे है ना तो भाईया आप लोग को सीखना है तो description में link मिल जाएगा वीडियो को देखिए कैसे description डालते हैं कैसे title डालते हैं कैसे tag डालते हैं यह सब topic पर मैंने वीडियो पांचवे नंबर का पॉइंट है आप लोग ना एक गलती करते हों मैं देखता हूं ना जब भी मैं अपने subscriber के चैनल को देखता हूं और उनके चैनल के जो भी वीडियो हैं उनके जब मैं tag देखता हूं तो लोग क्या गलती करते हैं वीडियो किसी और topic पर है टैग कुछ पड़ा है अब बताईए किकना गंदा काम है यह मतलब आपका video किसी और topic पे है और tag किसी और topic पे लिए गलती है यह गलती है अगर तुम करोगे तो भाई कुछ नहीं होने वाला एक बात बताओ तुम YouTube पर क्यों आयों क्यों आयों क्यों आयों पैसे कमाने आयों ना तो पै पर ना हजारों लाखों लोग लगे हुए जो सही से काम करेगा वही आगे बढ़े हैं तैग डालो सही तरीके से आपका जिस टॉपिक बर वीडियो ही ना उस टॉपिक से रिलेटेड टालो मैं देखता हूँ कि तॉपिक कुछ और है टैग कुछ और ही पढ़े पर दक किस यूटूब है बात समझ रहे हैं चलिए आप बात करते हैं छटवे नंबर के पॉइंट का बहुत इंगेजिंग कॉंटेंट अब यह तो भई आपकी गलती बहुत भयाना करेती आप ना जब वीडियो बनाते हो तो बस जैसे लगता है बस जैसे कोई डंडा लेके साला खा दे करते हूं अपने मतलब ऀसको इतना इंट्रेस्टिंग बनाइए सामने माला देख रहा है इसको मजह आ आ जा है messi पंवारे तो चुशी सब्सक्राइब करे ना तुमोजîne करता है तुमको। लगता है तुमको क्ऑन्ट का टेख्ट के सचचच्चasion मतल़ पेडियो को entra थोड़ा ऐसा होना चाहिए, इंट्रेस्ट लगे लोगों को, अब जैसे आपके कटेगरी के बड़े यूटूबर वीडियो बना रहे हैं, वही तरह हक की तुमों धर दियो, तो बताओ तुमको कोई क्यू देखेगा, क्यू देखेगा, कोई तुमको क्यू सब्सक्राइब कर अल्ला जो तरीके से जो भी कॉंटेंट बनाता है, वो आगे जरूर बढ़ता है, हो ही नहीं सकता कि वो आगे ना पढ़े, लेकिन तरीका सही होना चाहिए, बास समझे हो ना, छटवा पॉइंट समझ में आ गया होगा, अब बात करते हैं साथवे नंबर के पॉइंट की मह अब इंपॉडेंट पॉइंट है, और तुम लोग इस पॉइंट को मिस करते हो, मिस कर देते हो, सच में, ध्यास समझो, सत्वा पॉइंट है, अप्लोडिंग वीडियो, क्यों गल्ती करते हो, बड़े-बडे यूटूबर की जब तुम इंकम देखते हो, तब तो मोटीवे कि भाई बड़ा फेम है यूटूबर बनेंगे चार लोग जानेंगे पहचान होगी नाम होगा लेकिन जब काम करने की बारी आती ना तो तुम लोगों की टटी निकल जाती है चार दिन तो वीडियो डालते हो लेकिन उसके बाद बंद कर देते हो सच बोलूंगा बुरा लग करनी करनी मैं जाता है चार दिन में तुम को अब्लोडियो डालने की आती लगे चाहे आसमान फटे चाहे परसुभी इधर से उधार हो जाए चौथे दिन वीडियो आना ही चाहिए ये कसम खालो याद रखना रेगुलर अपलोडिंग में वह पावर हैं ना कि आपके चैनल की जो इंप्रेशन से ना वो कैसे बढ़ते हैं रोते रहते हो ना इंप्रेशन नहीं बढ़ रहा है इंप्रेशन रेगुलरेटी से इंप्रेशन बढ़ते हैं जो भी आपने अपने चल को डिसीजन दिया है उस डिसीजन पर खरे उतरने पर इंप्रेशन बढ़ते हैं बस सब्सक्राइबर हो लेकिन वो लोग अपने जो भी कमेंट है उनका रिप्लाई नहीं करते उनको दिल नहीं देते भाई देना चाहिए जब आपके कमेंट जादा आने लगे 100-200-400-500-000 तक तो पॉसिबल नहीं है कि आप सभी का कमेंट का रिप्लाई कर पाऊगे बट जब मेरे जल पे पहले जितने भी कमेंट साथे त्धान सव का चुन-जुन कर रिप्लाई करता शुक्राइन थे गवांत ता कित हुए आपने आधिन्स कर पाऊ तो अपने और नि घंक्त हो जाती। वो सुझत कि अरे भूपरे इन्होंने रेपलाई कर दिया तो सक्नेक्टिविटी बनानी है अपने सस्क्राइबर के साथ हुल vendor देना है उनको देने से क्या होता है उनको लगता है कि नहीं हमने कमेंट किया तो बंधे नेसे पढ़ा जैपिंग नहीं होती मैंने चल के अपने ओडियंस के साथ में रिलेशन बनाओ कमेंट कर एपलाई करो दिल दो उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करिए ठीक है चलिए नवे नंबर का जो पॉइंट है वो गल्ती आपको नहीं कर दो सबसे बड़ी दिख्कत आप लोग को जो बैने यह बाते बताई हैं यह चीज़े आपको करनी है ठीक है लेकिन यह नवे नंबर की चीज़ आपको नहीं करने क्या है लिखा ध्यान से देखी लिखा हुए प्रमोड अन सोसल मेडिया क्या है आप लोग क्या गलती करते हो जब आपना वीडियो बनाते हो तो ऐसा कोई विफक में तुरनद सेयर कर देते हो टनी इस्टाइग्राम पर शहर करते हो गलती यह सब से बड़ी आज तक का रिकार्ड है हमने अपना कोई विडियो शेयर नहीं हमारे दोस्तों जानते ही नहीं कि हम यूटूबर है सोची यह हाल है हम नहीं चाहते क्यूंगि उसका गलत प्रोगाओ पड़ता है जब आपके लोग एक बात याद है ना आपके लोग आपको कभी सपोर्ट नहीं करेंगे मैं आपको अभी से बोले दे रहा हूं बुरा होना हो चाहिए सच यही है कि आपके लोग आपको कभी सपोर्ट नहीं करने वाले हैं चाहिए हो आपके दोस्त ह चाहिए आपके फरिवार वाले हूँ चाहिए परोसी हूँ support आपको आपके unknown लोग ही करेंगे और आपके अपने लोग आपके चैनल को बरबात करेंगे यह बात मैं अभी से बोलना, बुरा लगे तो भाया है, दो रोटी ज़ादा खालेमे लेकिन सच यही है, जब बाहर के लोग आपको सपोर्ट करेंगे, और आपका फेम हो जाएगा, तब आपके अपने लोग भी आपका सपोर्ट करेंगे, जब तक आप आगे नहीं पड़ोगे, कोई सपोर्ट नहीं करेंगे, अब इससे लुकसान क्या है, आप अपने दोस्तों को वीडियो भेजोगे, वो आपका वीडियो नहीं देखेंगे, सच है, एक दो वीडियो देखेंगे, उसके बाद नहीं देखेंगे, आज जब वो नहीं देखेंगे, तो यूटूब को मैसेज क्या जाएगा, कि भाया, आखिर जो लोग इसके वीडियो देखे हैं, आखि यह गल्ती मत करना, ठीक है मैं नहीं करता हूँ, कोई भी बड़ा यूटुबर नहीं करता ठीक है, अब लास्ट पॉइंट है दस्वी नमबर का क्या है, ध्याल से समझी, दस्वी नमबर का पॉइंट है पेशेंस, बहुत इंपोर्टेट पॉइंट है, आप लोगों के अंद कि उसके बाद भी आपको यूटूब पर डटे रहना है, रुके रहना है, और यह तब हो पाएगा जब आपके अंदर पेशन्स अच्छा खासा होगा, पेशन्स कब आपके अंदर आएगा, जब आपको अपने उपर विश्वास होगा, कि आप यूटूबर बन सकते हो, तभ जिन्दकी में कभी कुछ भी नहीं हासिल कर सकते हैं, अगर आपके अंदर धैरता नहीं है, जिन्दकी में कोई भी मुकाम हासिल नहीं कर पाओगे, यह मैं आपको गारंटी से लिख कर कह सकता हूँ, तो आई हो दोस्तों, यह 10 के 10 पॉइंट आपको पसंद आये होंगे, व आप लोगों के प्यारों सपोर्ट से, ठीके, तो यह चीज़े आप भी अपलाए कीज़े, 100% आपको रिजर्ट देखने को जरूर मिलेगा, तो भाया, बस वही चीज़े, आज के वुड़ों के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट भुड़ों में, तब तक लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम.